इस वेडियो में मैं आपको बताऊंगा आप किस तरह Windows 10 लैपटॉप में Set Time Automatically किस तरह Disable कर सकते हैं तो उसके लिए आपको सबसे पहले Start Menu पर किलिक करना है फिर आपको Settings पर किलिक करना है और फिर आपको Time and Language इस पर किलिक करना है यहाँ पर आपको दिखाए देंगा Set Time Automatically तो अभी यह On है और उससे पहले मैं आपको यह बताता हूँ कि हमें इसको Off करने की जरुरत क्यों परती है क्योंकि जब तक हम इसे Disable नहीं करेंगे Set Time Automatically को हम Time and Date Change नहीं कर पाएंगे इस पर किलिक ही नहीं होगा आप देख सकते हैं Change Date and Time पर किलिक नहीं हो रहा है तो इसलिए हमें Set Time Automatically Off करना पड़ता है इस तरह आप Off कर सकते हैं और जैसी मैंने Off किया अब जो है Change पर किलिक हो रहा है